Friends, welcome to Student Pedia. आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BSc IT St Xavier's College Mumbai admission process. यहाँ पर जो है आपको पता होगा फॉर्म जो है रिलीज हो चुकी है। लास्ट डेट क्या है आप जानना चाह रहे हो तो बता दूँ, फिफ्थ अगस्त जो है वो लास्ट डेट है। छः बजे शाम तक जो है आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद जो है आप एलिजिबल नहीं हो पाएंगे फॉर्म फिलअप करने के लिए। एंट्रेंस एग्जामिनेशन कब होंगे तो ये भी बता देता हूँ मैं। आपके जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन है वो होने वाले हैं दस से बीस अगस्त के बीच में, कभी भी हो सकते हैं। और जो है बाद में ये कॉलेज आपको अपडेट कर देगी। यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कितना पे करना होता है एडमिशन फॉर्म फ़ी, तो बतला दूँ फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ इसकी फ़ी फ़ी जो है वो आपको पे करनी होती है after filling all your details, educational qualification and personal details. तो यहाँ पर चलिए देखिए, सबसे पहले बतला दूँ यहाँ पर जो है बहुत लंबा आपको इंस्ट्रक्शन दे दिया गया है, लगभग इलेवन पेजेस का आपको इंस्ट्रक्शन देखने को मिला है यहाँ पर। इसमें जो है अगर आप, मैं बतला दूँ, अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं और तो यहाँ पर ज़रूरत के हिसाब से जो है इनको ज़रूर पढ़िएगा अच्छे से, क्योंकि मैं अगर बना बनाऊँ डिटेल्स में तो बहुत लंबी वीडियो बन जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कंटेंट आपको देखने को मिलेगा। जब भी ज़रूरत हो, जैसे आपको यहाँ जानना हो एडमिशन से रिलेटेड, ऑनलाइन एग्जामिनेशन से रिलेटेड, तो यहाँ पर देखिए कौन से सेक्शन में है और उसके पेजेस नंबर देखिए, और फिर जो है आप यहाँ पर जान जाएंगे कि उसमें जो है जानकारी आपको सारी दे दी गई है। तो चलिए फिर भी देखते हैं, समराइज करके आपको बतला देते हैं। तो इंट्रोडक्शन से आपको बतलाया गया है कि यहाँ पर जो है फॉर्म अवेलेबल हो गई है और जो है आप अगर एलिजिबल है तो फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। बैचलर ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की यहाँ पर प्रोवाइड की जाती है सेंट ज़ेवियर कॉलेज मुंबई से। तो एंट्रेंस एग्जामिनेशन के बाद फिर देखने को मिलता है, यहाँ बतला दिया गया है कि आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन होंगे, दो घंटे के एंट्रेंस एग्जामिनेशन होंगे। एंट्रेंस एग्जामिनेशन जो BSc IT की है वो कराई जाएगी कब, तो दस से बीस अगस्त में कभी भी डेट करा जो है यहाँ पर करा दी जा सकती है एग्जामिनेशन। यहाँ पर आपको जो है मेल आपका देना है, एक्टिव ईमेल देना है। देखिए वो एक्टिव ईमेल ईमेल रहेगा, अगर नहीं रहता तो आपको कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं मिल पाएगी। और जो है आपको एक्टिव भी रहना है, ठीक है। यहाँ पर मेल रेगुलर चेक करते रहिएगा, कभी भी जो है डेट और एग्जामिनेशन डेट आपको और टाइम बतला दिया जाएगा। टेस्ट ड्यूरेशन यहाँ पर जो है आपके 1.5 आवर्स, यहाँ पर देखिए student with disability will get 30 minute extra. तो यहाँ पर आपके जो पास है टाइम वो है 1.5 आवर्स, बाकी जो है 30 मिनट एक्स्ट्रा किन्हें मिलेगी, ये मिलेगी जिन्हें डिसेबिलिटी है, ठीक है। लोकेशन बतला दिया गया है, घर बैठे एग्जामिनेशन आप दे सकते हैं। यहाँ आपको पता होगा कोविड नाइन्टीन के चलते जो है ऑफलाइन एग्जामिनेशन कराना पॉसिबल नहीं है, तो यहाँ पर ऑनलाइन एग्जामिनेशन होंगे। और आपको यहाँ पर रूल रेगुलेशन काफ़ी सारे बता दिए गए हैं, जैसे यहाँ पर जो है मोबाइल से आप दे सकते हैं और जो है डेस्कटॉप वगैरह है, लैपटॉप वगैरह है, तो यहाँ पर जो है वेब कैमरा आपका काम करना चाहिए, माइक्रोफोन आपका काम करना चाहिए। जो इंटरनेट की बात की गई है यहाँ पर one point five two point two point zero यहाँ पर एम बी जो है आपकी पर सेकेंड होनी चाहिए, जो नॉर्मल जो स्पीड आपको मिल जाती है इतनी। बात करें यहाँ और कुछ डिटेल्स है तो बतला दूँ, यहाँ बेसिस ऑफ एडमिशन बता दिया गया है क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर जो है आपके टेस्ट होंगे वो 75 मार्क्स के होंगे। ड्यूरेशन आपको पता है 1.5 hour. Category wise final merit list बनेगी। यहाँ पर जो है 60% जो है वेजिटेज आपकी जो होगी वो कैसे बनेगी ऑनलाइन टेस्ट से। तो आप जो एग्जामिनेशन देंगे 60% उसकी वेजिटेज बनने वाली है। 40% जो वेजिटेज बनेगी आपने स्कोर करा होगा क्लास ट्वेल्थ में, उसके बेसिस पे बनेगी यहाँ, ठीक है। रिजल्ट बहुत लोगों की नहीं आई तो कोई बात नहीं, बाद में आपको जो है यहाँ पर सबमिट करना है। यहाँ पर जो है उससे फाइनल जो है आपके मार्क्स बनेंगे। फिर यहाँ पर जो है कुछ इंस्ट्रक्शन दे दिए गए हैं आपको इंस्ट्रक्शंस। यहाँ पर ऑनलाइन वीडियो, यहाँ पर जो है एंट्रेंस एग्जामिनेशन होंगे उसके कि यहाँ पर जो है आपको एक्टिव मेल वगैरह देना है। यहाँ पर जो है क्या करना है, जैसे आप कट हटा देते हैं या यहाँ कट कर देते हैं तो आप जो है एग्जामिनेशन से यहाँ पर हटा दिया जाएगा। और जो है उससे पहले बतला दूँ, एक और बात बतलाई गई है, जैसे यहाँ पर जो है पहले मॉक टेस्ट आपको देना होगा, जिससे आपको देखा जाएगा, टेस्ट किया जाएगा आप यहाँ जो है इसे यूज कर पा रहे हैं या नहीं, या सही से आप इस्तेमाल कर पा रहे हैं या नहीं। तो मॉक टेस्ट यहाँ पर होगी, उसकी भी डेट आपको बता दी जाएगी। यहाँ पर अगर बात करें क्या बताया गया है क्वेश्चंस वगैरह अगर आपके मन में है तो पूछ सकते हैं आप। यहाँ पर जो है मेल आईडी आपको दे दी गई है, यहाँ पर आप जो है यहाँ BSc IT से कुछ रिलेटेड क्वेश्चन है वो भी पूछ सकते हैं। टेक्निकल एरर हो जाता है या कुछ यहाँ पर प्रॉब्लम होती है तो उससे भी पूछ सकते हैं। यहाँ पर आपको सारे डिटेल्स दे दिए गए हैं, ठीक है। मेल आपको जो दिख रहा होगा ये डाउनलोड कर लीजिएगा ऑफिशियल साइट से, वहाँ पर जो है मेल आप करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं यहाँ पर। और जो है काफ़ी सारे डिटेल्स है वो जो है इतने ज़रूरी नहीं, फिर भी जो है आप पढ़ लीजिएगा एक बार। और जो है बतला दूं, यहाँ पर बहुत लोग सोच रहे होंगे नेचर ऑफ यहाँ पर एग्ज़ाम क्या होगा, यहाँ पर एंट्रेंस एग्जामिनेशन सिलेबस क्या होगी। तो देखिए यहाँ पर जो है नेगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी आपको 75 में 75 करके आना है क्वेश्चंस, किसी भी हाल में एक भी आप छोड़ते हैं तो लॉस होगा मेरे ख्याल से, मानना है ऐसा, ठीक है मेरा। यहाँ पर जो है mathematics, logical reasoning and quantitative analytic and general knowledge आपकी होनी चाहिए। और जो है कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस होंगे, वेजिटेज कितना होगा, तो देखिए मैथमेटिक्स से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस होने वाली है, यहाँ 60% वेजिटेज उसकी है। लॉजिकल रीजनिंग की जो है अगर देखा जाए तो 25%, जनरल नॉलेज की 15%। और यहाँ पर बतला दूँ, यहाँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप सोच रहे हो क्या है, तो देखिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यही है कि 45% आपके जो है मार्क्स होने चाहिए मैथमेटिक्स में। काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं मैथमेटिक्स is compulsory, तो बतला दूँ हाँ मैथमेटिक्स यहाँ कंपलसरी है। फिर आपको बहुत कुछ यहाँ बता दिया गया है, जैसे यहाँ जो है कौन-कौन से बोर्ड आपके होने चाहिए, कौन-कौन से सर्टिफिकेट वगैरह लगेंगे। तो मैं बता देता हूँ सिंपली सारे सर्टिफिकेट यहाँ आपके पास जो होंगे एकेडमिक से रिलेटेड और जो है पर्सनल सर्टिफिकेट, जैसे यहाँ पर आपका प्रूफ, आधार कार्ड वगैरह, तो ये तो ज़रूरी नहीं होती, फिर भी कभी-कभी मांग लिया जाता है। पर जो है नॉर्मली आपको जो है स्कूल से जितने भी सर्टिफिकेट मिलते हैं, जैसे school leaving certificate, pre university certificate, birth certificate, और जो है यहाँ पर आपको अगर क्रिश्चियन माइनॉरिटी से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर बैप्टिज्म सर्टिफिकेट आपको प्रोवाइड करना होता है ताकि आप क्लेम कर सकें। यहाँ पर क्या, यहाँ पर जो है कोटा है आपके लिए, यहाँ पर जो है काफ़ी सारे सीट आपके रिजर्व होते हैं, तो कट ऑफ ऑल टुगेदर देखा जाए तो काफ़ी कम जाता है। तो आपको क्लेम करने के लिए यहाँ बैप्टिज्म सर्टिफिकेट होती है जो चर्च इशू करती है, वो आपको यहाँ पर दिखाना होता है।
और जो है यहाँ बतला दूँ और भी कुछ डिटेल्स है तो बतलाओ। यहाँ पर जो है तो काफ़ी सारे डिटेल्स आपको दिए गए हैं जो कि मैं मानता हूँ इतने ज़रूरी नहीं, फिर भी जान लीजिए। यहाँ पर बोर्ड एग्जामिनेशन अगर अगर आपके बोर्ड है यहाँ पर तो कौन कौन से बोर्ड एलिजिबल हैं, तो देखिए यहाँ पर जो है बहुत सारे बोर्ड्स आपको मेंशन कर दिए गए हैं। नाम पर बता दूँ जितनी भी यहाँ पर अगर आपको यहाँ पर रिकॉग्नाइज करती है स्टेट और central government then you are eligible. यहाँ पर आपकी बोर्ड है तो आप एलिजिबल हैं यहाँ पर फॉर्म फिलअप करने के लिए, ठीक है। और भी यहाँ पर बहुत सारी जो है बतलाई गई हैं बातें, intermediate two year pre matric examination conducted by authorities यहाँ पर बतला दिया है और कुछ बात, बातें बता दी गई है जो कि मैं मानता हूँ इतने डिटेल्स में नहीं जाना चाहिए और सिंपली आपको डिटेल्स लेना चाहिए। फिर भी जो है चलिए हम हैं काफ़ी लंबा वीडियो बन जा रहा है, कंप्लीट करने की कोशिश करता हूँ। फ़ी वगैरह जो है वही बता दी गई है। और यहाँ application portal will be open ग्यारह एम तक जो है खुला ओपन रहेगा, छः बजे तक जो है ये ओपन होता है। इसी बीच में आपको फॉर्म फिलअप करना है, ठीक है। इलेवन ए एम से सिक्स पी एम तक ये ओपन होता है, उसी टाइम पे आपको फॉर्म फिलअप करना है। ट्वेंटी फोर आवर्स ये जो है ओपन नहीं होता, ये आप जान लीजिए। इंस्ट्रक्शन जो है आपको यहाँ पर बता दिया गया है कैसे करना है और जो है मैंने बतलाया है बाकायदा यहाँ वीडियो बना दी है कैसे फॉर्म फिलअप करनी है, तो वो भी आप देख सकते हैं। और जो है यहाँ पर देखिए आपको यहाँ बतला दिया गया है, अगर देखेंगे आप तो रिजर्वेशन क्राइटेरिया वगैरह भी डिटेल्स में बता दी गई है, कितने सीट किसके लिए रिजर्व होते हैं, टोटल सीट बता दी गई है। टोटल सीट्स जो है वो सिक्सटी सीट्स है यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं। और जो है मैनेजमेंट कोटा के लिए नाइन सीट जो है आपकी यहाँ पर होती है। और जो है क्रिश्चियन माइनॉरिटी के लिए ट्वेंटी फाइव सीट्स आपकी यहाँ पर रिजर्व होती है। जनरल कैटेगरी के लिए ट्वेंटी थ्री सीट्स यहाँ पर जो होती है। ओपन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, रिजर्वेशन जो आपके पास नहीं है तो आपके लिए बस ट्वेंटी थ्री सीटें यहाँ पर है। और यहाँ पर पर्सन डिसेबिलिटी के साथ हैं तो दो सीटें आपके लिए हैं, स्पेशल कैटेगरी एक सीटें आपके लिए हैं, ठीक है। तो ये जो है आपके जो है बेसिक इन्फॉर्मेशन थी वो आपको प्रोवाइड कर दिया। आप जो है काफ़ी डिटेल्स में भी पढ़ सकते हैं, अच्छे से पढ़िए। और जो है मैं कहूँगा अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो ज़रूर इसे अच्छे से पढ़िएगा। मैं इन्फॉर्मेशन दे रहा था जिससे आपको आइडिया हो जाए। Thanks for watching, best of luck.